कुख्यात गैंगस्टर दाऊद इब्राहिम के कथित गुर्गे रियाज भाटी की पत्नी ने अपने पति और देश के कई हाई प्रोफाइल लोगों के खिलाफ रेप का आरोप लगाया है। उसने मुंबई के सांताक्रूज पुलिस स्टेशन में 24 सितंबर को एक लिखित शिकायत दी थी। शिकायत में महिला ने जिन लोगों पर आरोप लगाया है, उनमें क्रिकेटरमुनाफ पटेल और हार्दिक पंड्या सहित बीसीसीआई के पूर्व उपाध्यक्ष और कांग्रेस नेता राजीव शुक्ला और पृथ्वीराज कोठारी नाम का शामिल है। महिला ने अपनी शिकायत में चारों के नाम के साथ किसी जगह का नाम या तारीख का जिक्र नहीं किया है, जहां उसके साथ रेप हुआ। शिकायत में रियाज की पत्नी ने पंड्या और पटेल की पहचान जहां क्रिकेटर के तौर पर बताई है, वहीं शुक्ला को भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड बीसीसीआई का पूर्व अध्यक्ष बताया है। अपनी अर्जी में उसने कोठारी के बारे में कोई ब्यौरा नहीं दिया है। रियाज भाटी पर कथित तौर पर जबरन वसूली, जालसाजी और जमीन हथियाने के कई मामले दर्ज हैं। मुंबई के पूर्व पुलिस प्रमुख परमवीर सिंह के खिलाफ रंगदारी की फर्म में भी उसका नाम दर्ज है। भाटी पर बर्खास्त पुलिस अधिकारी सचिन वझे के इशारे पर बार और रेस्तरां मालिकों से रंगदारी वसूलने का भी आरोप है। महाराष्ट्र के मंत्री नवाब मलिक ने रियाज भाटी पर आरोप लगाया था कि वह दो पासपोर्ट के साथ मुंबई एयरपोर्ट पर पकड़ा गया था और पूर्व मुख्यमंत्री के कहने पर उसे कुछ दिन बाद छोड़ दिया गया।